हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे, ये जो आप इमेज थंबनेल में देख पा रहे हो, यदि ऐसे ही फुंसी या Bumbs आपके जेनाइटल ऑर्गन्स में है, स्क्रोटम में है, ये पेनिस के साफ्ट में है, तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। हम जानेंगे कि क्या ये बीमारी ख़तरनाक है, क्या ये आसानी से ठीक हो सकती है, क्या इसका ट्रीटमेंट होगा, ये होती कैसे है, इसके लक्षण क्या हैं, इसके सिम्टम्स क्या हैं, सेक्टर सेक्टर। तो स्टार्ट करते हैं, ये है क्या। देखो, यदि एग्जैक्टली यही फुंसी, यदि यही Bumbs आपके जेनिटल में प्रेजेंट हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, छोटी बीमारी है जो एक वायरल टाइप का इन्फेक्शन है। ये वायरल इन्फेक्शन है जो पॉक्स वायरस से होता है। इसमें क्या होता है कि छोटे-छोटे दाने जेनाइटल ऑर्गन्स में हो जाते हैं, या वो पेनिस के साफ्ट में हो जाएंगे या स्क्रोटम में हो जाएंगे, ठीक है ना। तो घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये होती कैसे है? तो देखो, यूजली ये स्किन कॉन्टैक्ट से होती है, सेक्सुअल ट्रांसमिशन से हो सकती है। Usually skin to skin contact रहता है, यदि किसी पर्सन को है तो आपको भी ज़रूर हो जाएगी। और होगी कब? मान के चलो यदि आज आपका स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट हुआ है तो ऐसा नहीं है कि अगले दिन ही हो जाएगी। हो सकता है कि दो हफ्ते में हो, तीन हफ्ते में हो, सात हफ्ते में हो, सात हफ्ते के अंदर अंदर तो हो ही जाती है, मतलब दो महीने के अंदर अंदर तो आपको आ, हो ही जाएगी, ठीक है ना। या हो सकता है कि दो महीने में ना हो, इसको सात आठ महीने लग जाएँ, लेकिन यदि एक बारी वायरस आपकी बॉडी में चला गया है तो इसके सिम्टम्स आपको कभी ना कभी एक साल के अंदर अंदर तो दिख ही जाते हैं, ठीक है। इस पीरियड को इंक्यूबेशन पीरियड कहते हैं मेडिकली। अब ये होती क्यों है, क्योंकि काफ़ी मुझसे मुझे मैसेज आते हैं, पूछते हैं सर ये होती क्यों है, तो मैं बता दूँ स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट से होती है। कभी कभी हम स्विमिंग पूल में नहा लेते हैं तो वैसे हो जाती है, रिवर में साथ में नहा लेते हैं तो वैसे हो जाती है, तो उसका इन्फेक्शन वहाँ पे स्प्रेड हो जाता है, या किसी का टावल हमने यूज़ कर लिया तो उस टाइम हो जाती है, ठीक है। तो मतलब किसी का अंडर गारमेंट यूज़ कर लिया तो उस टाइम हो सकती है। तो इस तरह से यूजली स्प्रेड हो जाती है। तो यूजली सेक्सुअल ट्रांसमिशन भी इसका होता है। अब हम देखते हैं कि इसके सिम्टम्स क्या हैं। देखो, सिम्टम यूजली इसके एसिम्टोमेटिक है, मतलब इसके कुछ खास लक्षण नहीं है, ना आपको बुखार होगा, ना आपको इचिंग होगी, ना आपको पेन होगा, ठीक है। बिल्कुल छोटे-छोटे दाने आपको होते रहेंगे और आपको डर बना रहेगा क्या पता क्या हो गया है, ठीक है। कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई दर्द नहीं होने वाला, कोई फीवर नहीं होने वाला, कोई इचिंग होगी तो बहुत कम होगी, है ना। और स्किन की तरह, जैसे हमारा स्किन का कलर होता है उसी की तरह छोटे-छोटे दाने होंगे, थोड़े-थोड़े, ठीक है। आ, ये दाने छोटे बच्चों में भी होते हैं, लेकिन छोटे बच्चों में ही अपने आप ही ठीक हो जाते हैं। लेकिन हम एडल्ट्स की बात करें तो वहाँ पर मैंने आपको बता दिया है कि आ, अपने आप ठीक नहीं होंगे, ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। यदि आप ट्रीटमेंट नहीं लेते हो तो फैल सकते हैं, स्प्रेड कर सकते हैं। यदि एक दाना हुआ तो एक के चार होंगे, चार के आठ होंगे, ऐसे फैलते चले जाएंगे।
ध्यान देने वाली बात यह है कि यदि ये दाने जेनिटल ऑर्गन को के साथ साथ आपके इनर थाई में है, आपके पेट के नीचे वाले हिस्से में, एब्डोमेन के लोअर रीजन में है, बुटॉक में है, पीछे हैं या फेस में है, तो यहाँ पर आपको कोई ना कोई एसटीडी होने के चांसेस भी हैं, सेक्सुअल ट्रांसमिशन डिसीजेज होने के, एचआईवी होने के भी चांसेस रहते हैं कि यदि आपको सेक्सुअल ट्रांसमिशन डिसीज तो भी हो जाता है। लेकिन ये तभी होगा जब वो दाने आपके फेस में आ जाएं या लोअर एब्डोमेन में आ जाएं या बुटॉक में आ जाएं या एनोजेनाइटल रीजन्स में ज़्यादा दिखने लग जाएं, तो अदरवाइज़ घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसकी डायग्नोस कैसे करनी है? देखो डायग्नोस सिंपल है, डॉक्टर देख के ही बता देता है कि मोलास्कस कॉन्टाजियोसम है, ठीक है। इसके साथ साथ हो सकता है कि ये मोलास्कस कॉन्टाजियोसम ना हो, एक परसेंट मान के चलते हो तो क्या हो सकता है, जेनिटल हर्प्स हो सकते हैं, हो सकता है सीबेसियस ग्लैंडी, सीबेसियस ग्लैंड हो, ठीक है ना, तो उसका कुछ हो जाता है तो वो हो सकता है, या फिर कुछ और भी स्किन डिसऑर्डर हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चांसेस रहते हैं मोलास्कस कॉन्टाजियोसम के। बात करते हैं ट्रीटमेंट क्या होगा। देखो यदि छोटे बच्चों में है, बच्चों में है तो इसका ट्रीटमेंट कुछ नहीं है, सेल्फ लिमिटिंग है, अपने आप ही ठीक हो जाता है, डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती। एडल्ट्स में है तो कुछ इसकी क्रीम आती हैं, ऑइंटमेंट्स आती हैं, सैलिसाइलिक एसिड वगैरह आती हैं, लेकिन वो ट्रीटमेंट परमानेंट नहीं है, आसानी से ठीक नहीं होता है। इसका जो बेस्ट ट्रीटमेंट है वो यही है कि आप डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर इसको स्क्रैप करके निकाल देगा। एक लोकल एनेस्थीसिया मतलब उस जगह को पहले सुन करेगा, फिर स्क्रैपिंग की हेल्प से उसको रगड़ के निकाल देगा, तो इसका वो परमानेंट ट्रीटमेंट, क्योंकि हमने इसका जो कोज है मतलब इसका जो वायरल पार्टिकल्स को ही बाहर निकाल दिया तो स्प्रेड नहीं होगा फिर ना, उसको फिर अच्छे से रगड़ के लोकल एनेस्थीसिया लगाकर डॉक्टर ही करता है, ये अपने आप नहीं किया जाता, डॉक्टर इसको निकाल देगा। इसलिए बिल्कुल भी इसमें शर्माने की बात नहीं होती है, ये बॉडी पार्ट्स ही हैं और उसी की बीमारियां हैं, है ना। तो ऐसी कुछ दिक्कत आती है तो डॉक्टर के पास जाओ, वो आ, सिंपल एक, इसको मैं सर्जरी भी नहीं कहूँगा, ठीक है, ये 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 छोटा सा प्रोसीजर है और इससे ठीक हो जाओगे आप, ठीक है ना। तो आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो या मुझे पर्सनली मुझे मैसेज कर सकते हो। Thank you.